क्योंकि हमने ज्वाइन बटन एक्टिवेट नहीं किया है, इसलिए आप सभी से अनुरोध है कि हमारे सब्सक्रिप्शन प्लान्स जो कि नीचे डिस्क्रिप्शन में दिए हुए हैं उन पर क्लिक करके आप हमें सपोर्ट करें और क्यूआर स्कैन करके भी आप हमें फाइनेंशियली सपोर्ट कर सकते हैं। नमस्ते, आप सभी का स्वागत है आज के इस कार्यक्रम में। और आज हम बात करेंगे कि क्या हो रहा है लिकर गेट में। आपको पता है लिकर गेट में चार लोग अंदर थे, उसमें से एक भाई साहब बाहर आ गए हैं। और पिछली बार जब हमने स्ट्रीम की थी इसके बारे में, तब हमने आपसे ये कहा था कि Sanjay Singh की रिहाई से आप में आंतरिक कलह बढ़ी और मुख्यमंत्री के लिए एक और प्रत्याशी आ गया है। उस समय लोगों को अनुमान नहीं था कि यह बात कितनी सच हो सकती है, लेकिन जैसे जैसे समय बीता वैसे वैसे ये स्पष्ट दिखने लगा कि Sunita भाभी जो हैं उनको Sanjay Singh ने ओवर पावर कर लिया है। ओवर पावर कैसे कर लिया है? क्योंकि Sanjay Singh सब जगह आच्छादित हो गए। आप देखिए, मीडिया Sanjay Singh के आसपास घूमने लगी, Sunita Kejriwal के पास कोई नहीं जा रहा, सब Sanjay Singh के आसपास घूम रहे हैं। Sanjay Singh जो है जम के बयानबाजी कर रहे हैं, जम के उखाड़ पछाड़ कर रहे हैं, मीटिंग्स अटेंड कर रहे हैं, कुछ भी बोल रहे हैं। लेकिन इससे Sunita जी की जो कैंडिडेचर थी चीफ मिनिस्टरशिप की, वो कमजोर हुई और Sanjay Singh जो है वो चारों तरफ छाते रहे, छाते रहे। लेकिन उस छाने के चक्कर में वो इतना अधिक उत्साहित हो गए कि कुछ भी बोलने लगे। अब उस कुछ भी बोलने के चक्कर में Sanjay Singh जो है अब वो फ्रेश ट्रबल में जाने वाले हैं। देखिए, दो तीन काम आज हो गए। आज तो एक कविता के कविता की interim bail Rouse Avenue court ने खारिज कर दी, क्योंकि वो कुछ अपने बेटे के एग्जाम का और इस तरह का बहाना बना के कुछ करके वो इंटरिम बेल लेना चाहती थी, वो राउज एवेन्यू कोर्ट ने कर दी खारिज। अब वो निश्चित रूप से ऊपर जाएंगे। अभी Kejriwal जी की जो बेल की एप्लीकेशन लगी थी दिल्ली हाई कोर्ट में, उसमें अभी भी फैसला रिजर्व है, अभी तक आया नहीं है, उसकी प्रतीक्षा हो रही है। और इस बीच में Sanjay Singh जो हैं उनके ऊपर एक और सम्मन आ गया, वो आ गया गुजरात से, और वो भी एक डेफेमेशन जैसे केस में। अब आप ये देखिए, ये लोग कितने धनाढ्य हैं कि 10-10 20-20 लाख रुपए पर डे वाले, पर, पर हियरिंग लेने वाले वकीलों को खड़ा कर देते हैं केवल इसलिए कि भाई हमारे समन्स का केस क्वाश हो जाए, उसके लिए सुप्रीम कोर्ट में चले गए कि ये समन जो है इसको क्वाश कर दो, डेफेमेशन वाला। भाई क्यों कर दो? ये मामला ट्रायल का है कि आपने गुजरात यूनिवर्सिटी को डिफेम किया या नहीं किया, क्या किया आपने, तो ये जाके ट्रायल में जाके बात कीजिए, समन क्यों क्वाश कर दे? वो इनकी पिटीशन आज हो गई खारिज। तो अब ये फंस गए जाके चक्कर में, किसके? गुजरात सरकार के चक्कर में और फंस गए। और गुजरात की सरकार के चक्कर में कितनी तरह फंसेंगे वो तो फंसेंगे, लेकिन एक और काम हो गया, वो ये है कि ईडी ने अब यह तैयारी कर ली है कि Sanjay Singh जो हैं उनकी बेल खारिज कराने की तैयारी होगी। क्यों? क्योंकि Sanjay Singh के जो बेल मिली थी वो कंडीशनल थी, उसमें बहुत सारी कंडीशन लगाई गई थी। उसमें ये भी था कि वो अपना पासपोर्ट सरेंडर करेंगे, वो एनसीआर से बाहर नहीं जाएंगे, वो लगातार अपनी लोकेशन ऑन रखेंगे और बाहर जाने के लिए, एनसीआर से बाहर जाने के लिए ईडी से परमिशन लेंगे। और साथ में एक मुख्य कंडीशन ये भी थी कि वो लिक्कर घोटाले के मामले में कोई भी बात नहीं करे। अब Sanjay Singh ने क्या किया? Sanjay Singh ने दुनिया भर के लोगों को इंटरव्यू देना शुरू किया और निश्चित रूप से हाई टीआरपी मामला था, लोग उनका इंटरव्यू ले रहे थे, वो खुशी से दे रहे थे। उन्होंने इसका इंटरप्रिटेशन कर लिया दूसरी प्रकार से। वो लिक्कर घोटाले के मामले में खुल के बोल रहे हैं, यहां तक कह रहे हैं कि ये लिक्कर घोटाला जो है वो बीजेपी ने कराया है, ये भी स्टेटमेंट आ गया। लिक्कर घोटाले के मामले में खुल के बोलते हुए उन्होंने इसका इंटरप्रिटेशन श्रीमान जी ने यह कर लिया है कि भाई देखिए ऐसा है कि मैं अपने केस में नहीं बोलूंगा। कंडीशन ये नहीं थी, कंडीशन ये थी कि आप पूरे जो एक्साइज स्कैम है लिकर घोटाले वाला इसके बारे में नहीं बोलेंगे, लेकिन वो बोल रहे हैं। तो अब ईडी ने तैयारी कर ली है और अब वो देख रहे हैं कि भाई ऊपर से इशारा मिले तो ये बेल जो है वो कैंसिल करवाई जाए। एक बार बेल कैंसिल हुई तो फिर पता नहीं कितना लंबा मामला जाएगा। उधर जो Kejriwal के जो बैकर्स हैं, वो मैं इंटरनेशनल बैकर्स की बात कर रहा हूँ, मैं लोकल बैकर्स की बात नहीं कर रहा हूँ। तो Kejriwal के जो इंटरनेशनल बैकर्स हैं वो बहुत बुरी तरह से अपनी जो उनकी चालें हैं वो सारी फेल होती जा रही हैं। उस चक्कर में वो बहुत बुरी तरह से हम कह सकते हैं कि न केवल आहत हैं, आहत तो छोटी बात होगी, वो बहुत बुरी तरह से हताश, निराश, फ्रस्ट्रेटेड इस स्थिति में पहुंच गए हैं और इस स्थिति को लेकर अब तरह तरह के उल्टे पुल्टे काम कर रहे हैं। अब लेटेस्ट उन्होंने ये शुरू किया है कि लेटेस्ट अब उन्होंने कहा है कि भाई ये तो काम चल नहीं रहा, कि भाई हमने जो है वो पूरा डिफेम करने का प्रयास किया, मोदी को काम नहीं चला। हमने जो है वो डिसरप्शंस लगाने की कोशिश की, काम नहीं चला। हमने फार्मर्स वाला मामला लाया, फार्मर्स बेचारे को कुछ नहीं कर पाए, फेल हो गए। हमने जो है वो और जो भी मामले लाए वो सारे के सारे फेल होते जा रहे हैं, कहीं पे कुछ भी जो है वो टिक नहीं रहा है। इलेक्टोरल बॉन्ड वाला मामला लाया, उसको कोई कॉग्निजेंस ही नहीं ले रहा है पब्लिक में। तो अब क्या किया जाए? तो अब जो है इन्होंने और इनके जो इंडिया अलायंस के जो लोग बाग हैं उन्होंने मिलके एक नया कार्यक्रम आरंभ किया है और वो नया कार्यक्रम आरंभ ये किया है कि अब वो जो है वो जातियों को उकसा रहे हैं। उन्होंने गुजरात में एक कार्यक्रम किया कि वहाँ कुछ छोटी मोटी कोई ऐसी गंभीर बात नहीं थी, वो पुरुषोत्तम रूपाला है, राजकोट से कैंडिडेट है, मिनिस्टर है इस समय, और उन्होंने कुछ ऐसी बात कह दी, वो किसी शेड्यूल कास्ट के सम्मेलन में थे तो शेड्यूल कास्ट की तारीफ में उन्होंने कह दी कि भाई और लोगों ने तो देखिए कॉम्प्रोमाइजेस कर लिए लेकिन आप लोग टिके रहे, तो उसको जो है वो राजपूतों के अपमान के रूप में प्रचारित कर दिया गया। इसी तरह से हमारा जो एक है ना, आप जानते हैं ना, वो वही पंचर वाला, तो वो जो पंचर वाला है उसने जो है वो दुनिया भर के फेक अकाउंट्स बनवा लिए और वो दुनिया भर के फेक अकाउंट्स कोई राइट विंग के नाम से बना हुआ है, कोई राजपूतों के नाम से बना हुआ है, कोई ब्राह्मणों के नाम से बना हुआ है, कोई अलग अलग जातियों के नाम से उसने अलग अलग जो है वो बना रखे हैं अकाउंट्स, और उन अकाउंट्स को वो बाकायदा ऑपरेट करवा के और उनसे फिर उल्टी उल्टी बातें कराता है। पहले जैसे राजपूतों से कोई रिमार्क करवाएगा, फिर कोई दूसरे ब्राह्मण अकाउंट से उसकी जवाब दिलवाएगा, और इस तरह से करके वैमनस्य फैलाने का प्रयास कर रहा है। मुझे लगता है इलेक्शन कमीशन को इस एलकेएफसी और पंचर वाले के ऊपर थोड़ी सी दृष्टि डालनी चाहिए, इसको ध्यान से देखना चाहिए। इसका मामला जो है वो बहुत गड़बड़ चल रहा है, इसको you know उनको पूरी तरह से अपसेट करना चाहिए। Kejriwal अब प्रतीक्षा कर रहे हैं कि उनके केस में क्या होगा, उनके केस में कुछ भी हो, लेकिन इन्होंने अपनी तैयारी आरंभ कर दी है और मुझे लगता है कि इनको ये लग रहा है कि Kejriwal बाहर नहीं निकलेंगे, इसलिए अब इनका जो नारा है वो ये है कि भाई जेल का जवाब वोट से दिया जाए। अब जेल का जवाब वोट से देने का यदि नारा इन्होंने लगा दिया है तो इसका अर्थ यही होता है कि भाई इनको कोई भी एक मिनट भी इनको नहीं लग रहा कि भाई Kejriwal जी जेल से छूटेंगे, तभी तो इस प्रकार का नारा लगा रहे हैं, वरना इस प्रकार का नारा कौन लगाता है। उल्टा नारा ये लगना चाहिए कि Kejriwal जेल से बाहर आएंगे और भारतीय जनता पार्टी का तिलिस्म ध्वस्त करेंगे। इस तरह की कुछ बात होनी चाहिए थी, इस तरह की बात ही नहीं हो रही। पंजाब में Kejriwal का नाम ही नहीं ले रही आम आदमी पार्टी, वाली दिल्ली यूनिट जो है वो अपनी अकेले लगी हुई है और ऊपर से उस पर कब्जा करने की कोशिश Sanjay Singh की भी है। Sanjay Singh अपने पूरे दमखम से जो उनकी जो वाचालता है, उनकी जो वाकपटुता है और उनका जो आर्टिकुलेशन है उसका पूरा लाभ उठा रहे हैं। इसलिए उठा पा रहे हैं कि Sunita भाभी जो है वो बिना लिखा कुछ भी नहीं पढ़ सकती, वो सोनिया गांधी सिंड्रोम से ग्रस्त हैं। अब सोनिया गांधी सिंड्रोम से ग्रस्त रहोगे भैया तो काम कैसे चलेगा? संजय Sanjay Singh जैसे कुशल ब्लैकिए के सामने Sanjay Singh तो भाई बोलने में ही तो उस्ताद है, बोलने का ही तो सारा मामला है उसका, तो वो पुराना सोशलिस्ट है और पुराने सोशलिस्टों को तो कर ब्लैक ब्लैक करते थे तो वो उसको भी इसी प्रकार से करते थे कि भाई उनका शोषण किया गया है तो वो दूसरों का शोषण कर रहे हैं। शोषण का उत्तर जो है वो शोषण से होता है, ऐसा Sanjay Singh जैसे लोगों का कहना है। जिन्हें प्रश्न पूछने हैं वो प्रश्न पूछ सकते हैं व्हाट्सएप के माध्यम से, सुपर चैट के माध्यम से। तो अब एक छद्म युद्ध चालू है, Sanjay Singh वर्सेस Sunita Kejriwal. और Sanjay Singh वर्सेस Sunita Kejriwal जो युद्ध है वो आरंभ कैसे हुआ आपको याद दिलाएं। वो आरंभ हुआ कि सरकार ने कहा कि हाँ हमें बेल में Sanjay Singh की कोई ऑब्जेक्शन नहीं है। जैसा हमने पिछली बार कहा था आपको, उसको समझते ही देखते ही Kejriwal की त्योरियां चढ़ गई और उसको ये लगा कि भैया ये Sanjay Singh कहीं आ गया और बाहर से उससे शुरू कर दिया तो प्रॉब्लम हो जाएगी। उधर दो काम और आरंभ हो गए। एक तो ED ने Kejriwal के पर्सनल असिस्टेंट विभव कुमार को बुला लिया है और दूसरे जो आतिशी ने कहा था दुर्गेश पाठक एमएलए, उसको भी बुला लिया। दुर्गेश पाठक तुरंत चले भी गए, उन्होंने कोई नाटक नहीं किया कि ये इलीगल है और वो इलीगल है। वो तो पहले सम्मन आया और तुरंत पहुंच गए कि हाँ साहब हम आ गए, बोलिए क्या जानकारी चाहिए आपको, हम सब कुछ बताने के लिए तैयार हैं।
तो दुर्गेश पाठक और विभव कुमार के वहां पहुंच जाने से Kejriwal Sunita भाभी जो है और भी घबरा गए। तीसरा मामला, राघव चड्ढा जो है वो बाहर बैठे बैठे अब वो प्रयास कर रहा है कि भाई आतिशी और ये सारे लोग जो हैं वो उसको सपोर्ट कर दें। तो अब आप ये देखेंगे कि आम आदमी पार्टी बहुत जल्दी बहुत बुरी तरह से बिखरने वाली है। क्यों बिखरेगी? क्योंकि अब लोगों को लग रहा है कि Kejriwal तो गए लंबे और Aam Aadmi Party is up for grabs. तो इसलिए मजे लीजिए, तेल देखिए, तेल की धार देखिए, पॉपकॉर्न उठाइए और इस थ्रिलर शो का आनंद लेते रहिए। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।